तो जी हाँ फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। मैं आपका दोस्त Pritam. आज जो वीडियो लेके आया हूँ वो है kia sonet HTK plus imt variant। तो क्या चीज़ पहले आपको देखने को मिलेगी, तो शुरुआत करते हैं हम लोग हेडलैम्प से। नॉर्मल आपको हेलोजन हेडलैम्प इसमें देखने को मिल जाएगी, नॉर्मल आपको फॉग लैम्प देखने को मिल जाएगी। इस पर कोई भी तरह का एलईडी का सिस्टम नहीं दिया गया है। फ्रंट में आपको पियानो ब्लैक फिनिश में टाइगर नोज ग्रिल देखने को मिल जाएगी। इस पर लोअर में आपको क्रोम फिनिश और नीचे में एक स्किड प्लेट आपको सिल्वर में देखने को मिल जाएगी पेंटेड। बीच में किया का सिग्नेचर नया लोगो जो इस कलर को और भी चांद चांद लगा देता है, तो बहुत ही प्यारा लगता है। इसमें आपका एलॉय व्हील मिसिंग हो सकता है। तो टायर प्रोफाइल का बात करें दोस्तों, इसमें अपोलो का टायर आता है और टायर साइज़ का बात करें तो 215, 60 और 16 का टायर इसमें आता है। तो ये अच्छा आपका ग्राउंड क्लियरेंस देगा और रोड में चलने में दिक्कत नहीं होगा। तो आईएमटी का बैजिंग भी यहाँ मिल जाता है, ऑटो आईआरवीएम के साथ है, तो ऑटो फील्डिंग ओआरवीएम आपको इसमें मिल जाएगा। क्रोम हैंडल आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। तो ये कंपनी ने बहुत कुछ इसमें चेंजेस किया गया है पहले के मुकाबले। रियर साइड में बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपका ग्राउंड क्लियरेंस 205 mm का देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर डिफ्यूज़र आपको मिलेगा डिज़ाइन पियानो ब्लैक फिनिश के साथ और एक सिल्वर एसेंस का स्किड प्लेट इसमें दिया गया है। रियर में आपको रियर पार्किंग असिस्ट के लिए सेंसर दिया गया है और टीजीडीआई का ब्रांडिंग यहाँ पर किया गया है। किया का लोगो आपको बीच में देखने को मिल जाएगी। बूट स्पेस आपको 392 लीटर का मिल जाएगा, जहाँ पर पार्सल ट्रे आपको इनबिल्ट कंपनी से मिलता है। तो यहाँ पर कुछ spare wheel, jack handle, tool kit, first aid kit के साथ आता है ये सारा चीज़। तो राइट साइड से मैं बात करूँ दोस्तों पीछे का, तो पीछे में भी ज़रा सा चेंजेस किया गया है किया की तरफ से। तो यहाँ पर लेग स्पेस आपको बढ़िया मिलेगा। यहाँ पर कोई स्विच में इल्यूमिनेशन नहीं मिलता, ना ही क्रोम फिनिश। तो ये नॉर्मल लॉक अनलॉक वाला फंक्शन है। नॉर्मल आपको यहाँ पर कर्टन भी नहीं देखने को मिलता रियर में। तो रियर कर्टन हालांकि इसमें देना चाहिए था, जो कि एक अच्छा सा ये मॉडल ज़्यादा सेल होता है तो अच्छा एक यूनिक सा फीचर्स बन जाता कस्टमर के लिए। बाकी रियर साइड में तो आपको एज इट इज़ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को अगर अभी तक देख रहे हैं आप, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। एसी वेंट आपको देखने को मिल जाएगी रियर में, लेकिन कोई भी एयर प्यूरीफायर इसमें देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर दोस्तों एक रिक्वेस्ट स्विच मिलता है आपको एंट्री करने समय, तो इस पर आप लॉक अनलॉक का प्रेस करके कर सकते हैं। दूसरा चीज़ का बात करें दोस्तों तो आप सामने से आपको शायद दिख गया है वो चीज़, तो मैं सेंटर व्हील कैप से बता रहा हूँ। सेंटर व्हील में आपका स्टीयरिंग व्हील में आपका किया का लोगो मिल जाएगा और राइट साइड में आपको पुश स्टार्ट बटन मिलेगा इसमें। हालांकि ट्रैक्शन इस पर नहीं दिया गया है, ट्रैक्शन देना चाहिए था क्योंकि एज पर सेफ्टी नॉर्म्स आपको ट्रैक्शन देना चाहिए था किया को। क्लस्टर मीटर का बात करें दोस्तों, क्लस्टर मीटर में भी नॉर्मल सा है, वह कोई टीपीएमएस इस पर नहीं मिलता है क्योंकि एलॉय व्हील पहले से नहीं आया है और एच टी एक्स में भी टीपीएमएस आपको नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको सनरूफ देखने को मिल जाएगी।
तो ये एक नया चीज़ ऐड किया कंपनी ने पुश स्टार्ट के साथ सनरूफ। तो एक कस्टमर अपना फीलिंग ले सकते हैं, क्योंकि किया अपना फेमस सनरूफ से ही है, तो सनरूफ एच टी के प्लस में दे दिया है। तो ये एक बड़ा सा न्यूज़ है जो सब कोई जानना चाहता था कि एच टी के प्लस में सनरूफ है कि नहीं, तो मैंने आपको दिखा दिया। इसमें सिक्स एम टी के साथ आता है ये, तो छः स्पीड का गियर बॉक्स आपको देखने को मिलेगी, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल इसमें देखने को मिल जाएगी, डोर ट्रिम और पैड नॉर्मल प्लास्टिक का यूजेज किया गया है इसमें, और यहाँ पर कुछ स्टोरेज आपको रखने के लिए दिया गया है। बाकी की में भी आपका चेंजेस है, की में आपको ऑटो स्टार्ट मिल जाता है, जो रिमोट स्टार्ट का फीचर्स है वो एच टी के प्लस I am T में आपको मिल जाएगा। तो ये भी चीज़ मैं क्लियर कर दिया इस वीडियो में। आगे देखते हैं क्या क्या चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप सेंटर व्हील के अपने सेंटर व्हील में सॉरी स्टीयरिंग व्हील में आपको किया का लोगो मिल जाता है, और यहाँ पर आपको दो ही चीज़ मिलता है, एक डोर वगैरह सेटिंग करने के लिए और एक फ्यूल वगैरह देखने के लिए। तो नॉर्मल सब वही चीज़ है। फ्रंट से मैं एक बार फिर से आपको दिखा देता हूँ इसका ओवरव्यू। तो कुछ इस प्रकार का है ताकि आपको पता चले कि मैं कुछ दूसरा वीडियो नहीं दिखाया हूँ। तो ये रिमोट स्टार्ट फीचर्स भी इसमें दिया गया है। तो जो पुराना मॉडल में दोस्तों आता था वो नया ओल्ड लोगो में आप देख सकते हो, ओल्ड लोगो तो था ही इसमें। इसमें आपको जो चीज़ नहीं मिलता था वो पहले तो पुश स्टार्ट है, और इसमें ऑटो आर वी एम फोल्डिंग पहले भी मिलता था और नया में भी मिल रहा है। इसमें कोई चेंजेस नहीं है, मीटर भी एज इट इज़ है। हॉर्न पैड में आपको ओल्ड किया लोगो पहले देखने को मिलता था, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल था, इसमें चेंजेस किया गया। हालांकि फाइव स्पीड आता था वन पॉइंट टू में, तो वन पॉइंट में आपको सिक्स स्पीड मिलेगा ट्रांसमिशन, और सनरूफ आपको एक्स्ट्रा एडिशनल देखने को मिलेगी पुश स्टार्ट के साथ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया है। पसंद आया तो लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक कमेंट करना ना भूलें, और चैनल पे अगर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों अगर आपको सेवन डी सिटी का कुछ वीडियो चाहिए तो यहाँ आप देख सकते हैं मेरा सेवन डी सिटी का भी एक ड्राइव रिव्यू है। अगर आपको वो चीज़ देखना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लीजिएगा क्योंकि नया नया अपडेट मैं इंस्टाग्राम में देते रहता हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया है। पसंद आया है तो लाइक कमेंट कीजिए। आपका अगर कोई क्वेरी रहा तो आप इंस्टाग्राम में भी बता सकते हैं या फिर इसका कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि बहुत आगे तक ये वीडियो पहुंच पाए। आपसे बस यही रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप लोग अगर सपोर्ट कीजिएगा तो हम लोग आगे तक जा पाएंगे। तो आप लोगों से उम्मीद यही रहेगा कि आप लोग ज़रा सा इस वीडियो को सपोर्ट करें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके लाइक कमेंट शेयर से आगे पहुंचाने में मदद कीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो का अंत में इस वीडियो को मैं इसीलिए दिया हूं क्योंकि बहुत कोई का कमेंट आ रहा था कि आप सब्सक्राइब करके लिए ज़्यादा बोलते हैं। तो मुझे बस इस वीडियो के एंड पे यही चीज़ बताना था कि आप इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें ताकि हम लोग आगे आपके लिए ऐसे ही वीडियो यूनिक सा बना सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले कोई एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।